तो दोस्तों, बॉलीवुड सुपरस्टार John Abraham की एक और फिल्म का ऑफिशियल अनाउंसमेंट आज फाइनली किया जा चुका है। जी हां, आपको बता दें कि उनकी अगले साल की पहली फिल्म होने वाली है Ek Villain Returns, जिसका टाइटल लोगो पोस्टर आज आउट किया गया है, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। इस पोस्टर के साथ ही फिल्म की रिलीज डेट को भी अनाउंस किया गया है, जो कि 11 फरवरी 2022 को है। बता दें कि यह फिल्म वैलेंटाइन वीक पे ही रिलीज़ की जा रही है। बात करें फिल्म की स्टारकास्ट के बारे में तो इस फिल्म में हमें John Abraham के अलावा Disha Patani, Arjun Kapoor और Tara Sutaria लीड रोल में दिखेंगी। और इस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले हैं काफ़ी सारी कमाल की और सुपरहिट फिल्में देने वाले डायरेक्टर मोहित सूरी। और इस फिल्म को प्रोड्यूस करने वाले हैं टी सीरीज़ और बालाजी टेलीफिल्म्स। आपको बताते चले कि एक विलन सीरीज़ की पहली फिल्म को दर्शकों से काफ़ी ज़बरदस्त रिस्पांस देखने को मिला था और अब दर्शकों को इस फिल्म से भी काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि John Abraham के आने वाली एक विलन रिटर्न क्या पहली फिल्म का रिकॉर्ड तोड़ पाएगी या फिर नहीं? हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप सभी को इस फिल्म का टाइटल लोगो पोस्टर कैसा लगा है हमें वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।